हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। और आज की इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे हम लोग कबड्डी में जो मैच खिलाया गया यहाँ पर दोस्तों तमिल थलैया वर्सेस पुनेरी पलटन के बीच में। इस मैच के लिए दोस्तों वीडियो में ग्रैंड लीग की यूनिक टीम क्रिएट करके दूंगा दोस्तों। अगर आप लोग इस टीम से इस मैच में ग्रैंड लीग प्ले करोगे तो दोस्तों आपकी काफ़ी अच्छी रैंक आने वाली है। साथ में दोस्तों अगर आप लोग इस मैच के लिए तीन से चार कॉम्बिनेशन बनाना चाहते हो तो दोस्तों आपको इस वीडियो में पता चलेगा कि कौन से प्लेयर को आपको इस आज के मैच के लिए अपने टीम से आपको ड्रॉप करके चलना है, किस प्लेयर को ट्रम्प कार्ड के रूप में रखना है अपने टीम में। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों ग्रैंड लीग का आपको कैप्टन वाइस कैप्टन किस प्लेयर को देना है, रोटेशन कैसे करोगे दोस्तों, और यहाँ से डिफेंडर में किस प्लेयर को फिक्स लेके जाओगे, ऑलराउंडर में किसको लेके जाओगे, रेडर में आप किस प्लेयर को यहाँ पर ट्रम्प कार्ड के रूप में रखना है, सब कुछ दोस्तों आपको इस वीडियो में पता चलेगा। जितने भी आपके मन में डाउट्स है, कन्फ्यूजन है इस मैच के लिए दोस्तों सारा डाउट्स कन्फ्यूजन क्लियर हो जाएगा। सिर्फ आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देख लीजिएगा दोस्तों, काफ़ी कुछ आपको इस वीडियो में देखने और सीखने और समझने को मिलने वाला है। सबसे पहला दोस्तों दोनों टीम्स का हम लोग बात कर लेते हैं रिसेंट फॉर्म में। तो यहाँ पर दोस्तों तमिल थलैया ने एक मैच को खेला है और एक मैच खेला है दोस्तों, और उस मैच को इन्होंने विन कर लिया है। वहीं पर दोस्तों पुनेरी पलटन की बात की जाए तो दोस्तों इन्होंने भी दो मैच खेला है इस सीजन और दोनों के दोनों मैच इन्होंने भी विन किया हुआ है। दोनों टीम्स के बीच की बात करें दोस्तों तो टोटल यहाँ पर ग्यारह मुकाबले खेले गए हैं, जिनमें से दोस्तों यहाँ पर तमिल थलैया ने तीन मैच को विन किया हुआ है और पुनेरी पलटन ने छः मैच को विन किया हुआ है। बाकी के दोस्तों दो मैच यहाँ पर इनका टाई हो चुका है मेरे भाई, ठीक है, दो मैच का रिजल्ट नहीं आया। तो कहीं ना कहीं दोस्तों आप रिसेंट फॉर्म और हेड टू हेड में पुनेरी पलटन को आप आगे देखोगे तो दोस्तों आपको पुनेरी पलटन के ही फेवर में आपको अपनी टीम क्रिएट करनी है। तो यहाँ से दोस्तों मैं आपको डिफेंडर से स्टार्ट करता हूँ और आपको मैं अपनी टीम क्रिएट करके देता हूँ। उससे पहले दोस्तों आप लोगों से छोटी सी विनती है, हमारे इस यूट्यूब चैनल पर आप पहली बार आए दोस्तों, इस वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो दोस्तों चैनल को आप लोग सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों, और साथ में आप लोग इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। डिफेंडर में दोस्तों आपको सबसे पहले यहाँ पर आपको तमिल थलैया की तरफ से दोस्तों देखने को मिल जाएंगे आपको एस गुलिया। देखिएगा दोस्तों इनका जो सिलेक्शन है अट्ठासी परसेंट सिलेक्शन है और इन्होंने दोस्तों अभी जो पॉइंट दिया ना मेरे भाई 142 पॉइंट दिया। ये दोस्तों आपको लेफ्ट कॉर्नर पे दिखेंगे मेरे भाई, ठीक है, लेफ्ट कॉर्नर पे दिखेंगे। पिछले मैच में दोस्तों इन्होंने जीरो रेड मारा हुआ है, बाकी दोस्तों इन्होंने पाँच टैकल किया हुआ है। तो दोस्तों टैकल का काफ़ी ज़्यादा पॉइंट्स मिलता है। मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ इन्होंने पाँच टैकल्स किया है कि नहीं किया मेरे भाई। काफ़ी अच्छे फॉर्म में थे और इन्होंने दोस्तों टोटल पाँच टैकल सक्सेसफुल किया था मेरे भाई, ठीक है। तो यहाँ से दोस्तों तो आपके टीम में यहाँ से एस गुलिया फिक्स होनी चाहिए, चाहे आप कितनी भी टीम क्रिएट कर रहे हो, तो यहाँ से आपको एस गुलिया को फिक्स लेके जाना मेरे भाई, ठीक है। उसके बाद दोस्तों तमिल थलैया की तरफ से आपको देखेंगे एस राती, जिसका सिलेक्शन देखोगे तो पच्चीस परसेंट सिलेक्शन है, इक्यानवे पॉइंट इन्होंने दोस्तों अभी तक इस टूर्नामेंट में दे चुके हैं, इक्यानवे पॉइंट। ये दोस्तों आपको देखिएगा राइट कॉर्नर पे दोस्तों, ठीक है, ये आपको दिखेगा राइट कॉर्नर पे और एस गुलिया दिखेगा आपको लेफ्ट कॉर्नर पे।
तो यहाँ पर दोस्तों जो बंदा राइट कॉर्नर पे दिखेगा ना, यहाँ पर एस राठी, इसका सिलेक्शन तो 25% है ही है, लेकिन दोस्तों इसने भी पिछले मैच में जीरो रेड मारा था दोस्तों और तीन टैकल किया था, ठीक है। टैकल दोस्तों ए भी कर ले गया था और काफ़ी अच्छा पॉइंट्स दे के गया था मेरा भाई। दिखा देता हूँ मैं यहाँ पर इसने तीन टैकल किया था कि नहीं, काफ़ी अच्छा यहाँ पर दोस्तों इसने टैकल करके गया था, देख लो यहाँ पर तीन टैकल के गया था और यहाँ पर दोस्तों पूरी टीम को ऑल आउट भी किया था, उसका भी चौबीस पॉइंट यहाँ पर मिला है। लेकिन दोस्तों देखो क्या है ना कि किसी एक मैच में दोस्तों ये चलेगा, किसी एक मैच में दोस्तों ये फ्लॉप हो जाएगा। तो इसी के लिए दोस्तों हम लोग इसको अपनी टीम में फिक्स नहीं लेके जाएंगे, ठीक है। जो इस वीडियो में मैं आपको सात प्लेयर की ग्रैंड लीग की टीम क्रिएट करके दूंगा दोस्तों, फिक्स रहेंगी कैप्टन वाइस कैप्टन के साथ में। इसी के लिए दोस्तों मैं जिस प्लेयर को ऊपर मेरे को पूरा भरोसा है, जो चलने के लायक है और जिस प्लेयर को हम फिक्स कर सकते हैं उसी प्लेयर को हम लोग इस वीडियो में दोस्तों अपने टीम में रखेंगे और बाकी सारे प्लेयर्स को दोस्तों हम लोग रोटेशन में अपनी टीम में लेके चलने वाले हैं। रोटेशन के साथ में दोस्तों आपको हमारे टेलीग्राम पर टीम मिल जाएगी। इस मैच की तीन से चार टीम हमारे टेलीग्राम पर मिलेगी। लिंक दोस्तों हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा, आप लोग जाके ज्वाइन कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों जी खैत्री दिखेंगे, जिनका सिलेक्शन देखोगे तो यहाँ पर पुनेरी पल्टन की तरफ से खेलते हुए दिखेंगे। Ninety two point ninety two percent selection है। यहाँ पर दोस्तों तीन सौ पच्चीस पॉइंट दे चुके हैं दोस्तों। ये दोस्तों आपको राइट कॉर्नर पे दिखेगा और एक यूनिक कैप्टन वाइस कैप्टन में भी ये दिखने वाला है। पिछले मैच में जीरो रेड मारा था दोस्तों, लेकिन इन्होंने छः टैकल किया था। कॉमन प्लेयर रहेगा दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी। तो यहाँ से दोस्तों बहुत लोग इसको कैप्टन वाइस कैप्टन बना के लेके जाने वाले हैं। और देखोगे तो दोस्तों इन्होंने छः टैकल ठोका था मेरे भाई, ठीक है, छः टैकल ठोका था और काफ़ी अच्छे तरीके से इन्होंने टैकल किया था। तो यहाँ पर दोस्तों इस मैच में फिर से इनको आपको अपनी टीम में लेके जाना ही पड़ेगा किसी भी कीमत पे मेरे भाई, ठीक है। ये आपको पुनेरी पल्टन की तरफ से खेलते हुए दिखेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको नेक्स्ट प्लेयर दिखेंगे यहाँ से पुनेरी पल्टन के एस सावन, जो कि दोस्तों दस परसेंट सिलेक्शन है और यहाँ पर एटी फोर पॉइंट है दोस्तों अभी तक इस टूर्नामेंट में दे चुके हैं मेरे भाई, ठीक है। अब एस सेवन दोस्तों आपको देखेंगे लेफ्ट कॉर्नर पे, पिछले मैच में दोस्तों इन्होंने एक टैकल किया था मेरे भाई, बाकी जीरो रेड मारा था, तो उतने अच्छे ऑप्शन नहीं रहेंगे। आप इनको अपने टीम में रोटेशन के रूप में यहाँ पर दोस्तों इनको ट्राई कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे मिस्टर अभिषेक, मिस्टर अभिषेक का देखोगे तो यहाँ पर फोर्टी वन परसेंट सिलेक्शन है, एक सौ नौ पॉइंट अभी तक दे चुके। तमिल थलैवा की तरफ से दोस्तों आपको एक खेलते हुए देखेंगे मिस्टर अभिषेक राइट कॉर्नर पे दोस्तों आपको देखेंगे, ठीक है। पिछले मैच में जीरो रेड मारा था दोस्तों, लेकिन यहाँ पर चार टैकल करते हुए आए थे मेरे भाई, ठीक है। तो टैकल किए थे, लेकिन दोस्तों देखो भरोसेमंद प्लेयर नहीं है, किसी मैच में चलता है किसी मैच में फ्लॉप हो जाता है, तो इसी के लिए दोस्तों हम लोग इनको भी ड्रॉप करके चलने वाले हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे हम लोग, यहाँ पर दोस्तों बात करेंगे हम लोग ए बासमनी, जो कि दोस्तों एज ए सब्स्टिट्यूट प्लेयर खेले थे, उतने अच्छे ऑप्शन नहीं रहेंगे दोस्तों, सीधा ड्रॉप करके ही चलिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर है हमारे एक और सब्स्टिट्यूट प्लेयर, ये भी दोस्तों उतने खास इंपॉर्टेंट नहीं है, एन कुमार, अगर खेलेंगे फिर से सब्स्टिट्यूट आएंगे तो मैं आपको अपने टेलीग्राम पर अपडेट कर दूंगा।
उसके बाद दोस्तों अमन जो कि दोस्तों पुनेरी पलटन की तरफ से खेलते हुए दिखेंगे, 78% सिलेक्शन है, दो सौ दोस्तों तिरपन पॉइंट अभी तक इस टूर्नामेंट में दे चुके हैं। अब अमन की बात करें ना तो दोस्तों देखो ये आपको दिखेगा मेरे भाई लेफ्ट कॉर्नर पे दिखेगा, ठीक है, लेफ्ट कॉर्नर पे दिखेगा मेरे भाई, और काफ़ी अच्छे फॉर्म में था, लेकिन पिछले मैच में उतना उसने कुछ कर नहीं पाया मेरे भाई, ठीक है। जो पहले मैच का रिकॉर्ड है, और पिछले मैच में दोस्तों ये इसने जीरो रेड मारा था और जीरो टैकल भी किया था, ठीक है। लेकिन प्लेयर बहुत गजब का है दोस्तों, हर मैच में फ्लॉप नहीं जाएगा। हालांकि दोस्तों देखो पिछले मैच में भी दोस्तों इन्होंने ठीक ठाक पॉइंट दे के गए मेरे भाई, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, अमन को भी अपने टीम में रख लेंगे। शायद हमारा जो स्टैट्स है ना, स्टैट्स दोस्तों हमने शायद गलत लिखा है यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों सॉरी पुनेरी पलटन की तरफ से दिख रहे हैं ना अमन, अमन यहाँ पर दोस्तों, हाँ अमन यहाँ पर है। तो अमन की बात करें ना तो दोस्तों ये आपको लेफ्ट कॉर्नर पे दिखेंगे, सॉरी लेफ्ट कॉर्नर पे दिखेंगे यहाँ पर। मैं सोचा दोस्तों ये तमिल थलैया का मैं स्टार्ट्स देख रहा था, ये दोस्तों आपको पुनेरी पलटन की तरफ से खेलते हुए दिखेंगे लेफ्ट कॉर्नर पे, जो कि दोस्तों पिछले मैच में छः इन्होंने टैकल किया था दोस्तों, ठीक है, छः टैकल किया हुआ है, मैं आपको दिखाता हूँ, छः टैकल किया हुआ है इन्होंने, ठीक है, तभी तो मैं बोलूँ यार नाम थोड़ा सा कन्फ्यूज हो गया था, ठीक है। यहाँ पर देखोगे तो छः टैकल किया था, तो इंपॉर्टेंट पिक है दोस्तों, बिना कुछ सोचे समझे अपने टीम में लेके जाइएगा। ये यहाँ पर दोस्तों एक यावड़ है जो कि ड्रॉप करके चलेगा एज ए सब्स्टिट्यूट खेलने वाले। ऑलराउंडर में दोस्तों देखो ये इनामदार काफ़ी ज़्यादा दोस्तों यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इनामदार दोस्तों काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि दोस्तों आपको पुनेरी पलटन की तरफ से खेलते हुए दिखेंगे दोस्तों। ये सेंटर में रहते दोस्तों, चार रेड मारा था दोस्तों पिछले मैच में और दो टैकल ठोका था, तो दोस्तों इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, कॉमन प्लेयर है दोस्तों यहाँ से, और कॉमन कैप्टन वाइस कैप्टन में भी आपको दोस्तों ये दिखने वाले हैं, तो आराम से लेके जाइएगा। नाइन्टी थ्री परसेंट सिलेक्शन है, एक सौ उनचास पॉइंट अभी तक दे चुके हैं। उसके बाद दोस्तों इनके साथ में एक ट्रम्प कार्ड पिक बता रहा हूँ मैं, ए नंदराजन का। देखोगे तो यहाँ पर दोस्तों छत्तीस परसेंट सिलेक्शन है, एक सौ सात पॉइंट दोस्तों इन्होंने अभी तक इस टूर्नामेंट में दिया हुआ है। पुनेरी पलटन की तरफ से खेलते हुए दिखेंगे। ये आपको दोस्तों राइट कॉर्नर पे दिखेंगे। पिछले मैच में जीरो रेड मारा था, लेकिन दोस्तों इन्होंने दो टैकल ठोक दिया था। तो इस मैच के लिए दोस्तों ट्रम्प कार्ड पिक रहेगा, तो यहाँ से इसको ही लेके जाएंगे। अब बाकी दोस्तों देखो हिमांशु, आशीष, ये सबको नहीं लेके जाएंगे। अगर हमने इन सबको रखा भी तो यहाँ पर दोस्तों क्रेडिट का प्रॉब्लम आने वाला है, तो इसी के लिए दोस्तों हम इन सबको नहीं रखने वाले और फ्लॉप जाने वाले, तो इसी के लिए दोस्तों हम इनको अपनी टीम में नहीं पिक करके चले चलेंगे। हालांकि दोस्तों इन्होंने सत्ताईस पॉइंट दिया और सात परसेंट दोस्तों इनका सिलेक्शन भी है। तो मैं हिमांशु का आपको मैं बता दूं, ये दोस्तों आपको लेफ्ट हैंड में दिखने वाला है मेरे भाई। पिछले मैच में जीरो रेड ठोका था, जीरो टैकल भी दिया था, इसी के लिए ड्रॉप करके चलने वाले। आशीष की बात करें तो दोस्तों आठ परसेंट सिलेक्शन है, तीस पॉइंट दिया था मेरे भाई, ठीक है। ये भी दोस्तों आपको लेफ्ट कॉर्नर पे दिखने वाला है, लेफ्ट कॉर्नर पे आपको दिखेगा। पिछले मैच में जीरो रेड ठोका था प्लस जीरो टैकल किया था। तो ये दोनों ही प्लेयर दोस्तों फ्लॉप गए थे, जो कि हिमांशु लेफ्ट हैंड में है और यहाँ पर दोस्तों आशीष लेफ्ट कॉर्नर पे हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे हम लोग ए नेवले का, जो कि दोस्तों एज ए सब्स्टिट्यूट खेलेंगे, तो इनके बारे में कुछ बात करना नहीं है। सीधा यहाँ से दोस्तों एन नंदराजन और ए ईमानदार को आपको अपने टीम में भर लेना है। उसके बाद दोस्तों रेडर में आएंगे, जो कि सबसे पहले आपको दिखेंगे रेडर तमिल थलुए की तरफ से दोस्तों एस तनवर, जो कि 77% सिलेक्शन 111 पॉइंट दे चुके हैं मेरे भाई अभी तक इस टूर्नामेंट में। आपको दोस्तों ये राइट इन पे दिखने वाले हैं एस तनवर, जो कि पिछले मैच में 10 रेड ठोका था दोस्तों और 0 टैकल किया मेरे भाई, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, बिना कुछ सोचे समझे ले जाओ। अब मैं आपको दिखा देता हूँ 10 रेड ठोका था कि नहीं उन्होंने, नहीं तो आप बोलोगे भाई मुँह जुबान से कुछ भी बोल रहा है, ऐसा नहीं होता दोस्तों। हम लोग सारी चीज़ें लिख के रखते नोटबुक पे। तो यहाँ पर देखोगे तो 10 रेड इन्होंने पिछले मैच पर ठोका था सचिन तनवर ने, इंपॉर्टेंट रहेगा दोस्तों, अपने टीम में लेके जाइएगा। उसके बाद एर एन खंडोला, यहाँ पर 44% सिलेक्शन के रूप में दिखेगा, 110 पॉइंट अभी तक दे चुका है दोस्तों। इतना इंपॉर्टेंट नहीं है आपको दोस्तों, इस सेंटर में दिखेगा। पिछले मैच में दोस्तों इसने भले 10 रेड ठोका था, 0 टैकल किया था, लेकिन इनसे बेहतर प्लेयर दोस्तों हमारे पास अवेलेबल है मेरे भाई, ठीक है, इसी रेडर में। तो इनको हम लोग ड्रॉप करके चलेंगे, रोटेशन में आप इनको ट्राई कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर एम गॉड के रूप में आपको प्लेयर दिखेगा पुनेरी पलटन की तरफ से, 80% सिलेक्शन 172 पॉइंट अभी तक दे चुका है मेरे भाई। और एम गॉड दोस्तों आपको लेफ्ट हैंड पे दिखेगा। और मेरे भाई क्या ही रिसेंट फॉर्म चल रहा है, पिछले मैच में दोस्तों 5 रेड ठोका, 3 टैकल ठोका, और क्या चाहिए भाई, जान लोगे क्या। कैप्टन वाइस कैप्टन में एक यूनिक दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन दिखने वाला है, और कॉमन प्लेयर भी है दोस्तों, तो आराम से लेके जाइएगा। यहाँ पर देखिएगा 5 रेड ठोका दोस्तों और 3 टैकल ठोका था मेरे भाई, इंपॉर्टेंट पिक रहेगा दोस्तों। मोहित गोयत को अपने टीम में आप लेके जाइएगा, ठीक है, और किसी को दोस्तों लेके जाने की ज़रूरत नहीं है। पुनेरी की तरफ से पी मोहिते की बात कर ली जाए तो दोस्तों 74 पॉइंट दोस्तों इन्होंने दिया है, उतने इंपॉर्टेंट प्लेयर नहीं है। राइट इन में आपको देखेंगे एक दोस्तों इन्होंने रेड ठोका था, बाकी 0 टैकल किया था मेरे भाई। तो यहाँ से इनको ड्रॉप करके ही चलेंगे अपने टीम से, बाकी दोस्तों कोई है ही नहीं, सीधा हम यहाँ से एम गॉड को रख लेंगे। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें ना तो दोस्तों कैप्टन जी खत्री रहेगा, वाइस कैप्टन ए दोस्तों यहाँ से ईमानदार रहेगा, ठीक है। तो दोस्तों ये है हमारी इस मैच के लिए ग्रैंड लीग की यूनिक टीम। साथ में दोस्तों टॉस होने के बाद इस मैच की आपको हमारे 3 से 4 ग्रैंड लीग की यूनिक टीम रोटेशन वाली आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगी, अवेलेबल रहेगी। टॉस होने के बाद जाके आप लोग ले लीजिएगा। सबसे पहले आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जो टाइटल दिख रहा है वीडियो को उस पर क्लिक कीजिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन होगा और ओपन होने के बाद वहाँ पर आपको 2 ब्लू कलर का लिंक दिखेगा, आप लोग क्लिक करके टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। साथ में दोस्तों अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो दोस्तों वीडियो को लाइक करके हमारे इस यूट्यूब चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपका एक लाइक और एक सब्सक्राइब हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा कीमती रहता है।